प्रखर जी, प्रखर जी देखिए, प्रेमकांत तिवारी जी ने बहुत कुछ कहा, क्योंकि ऐसे कयास थे कि अब इंडिया गठबंधन, क्योंकि आम आदमी पार्टी के साथ गठबंधन आपका हो रहा है, सपा के साथ हो गया है, उसके अलावा भी और जो आपके साथी थे वो सब आ गए हैं, लेकिन उसके बाद भी जो टूट है वो रुक नहीं रही गठबंधन की, चाहे वो आपके यहाँ हो और चाहे आपके जो घटक दल हैं उनके यहाँ पे हो।
देखिए, जो इंडिया गठबंधन है वो बेरोजगारी के खिलाफ है, महंगाई के खिलाफ है, इस, इस, इस भ्रष्टाचारी सरकार के खिलाफ है।
हम्म।
और देखिए, जो भी लोग जा रहे हैं, देखिए भारतीय जनता पार्टी तो एक वॉशिंग मशीन है, जो भी आता है जिस पर ये सबसे ज्यादा आरोप लगाते हैं उस उसको अपनी पार्टी में लिया है। जिस जिसको भ्रष्टाचार का आरोप लगाया बड़े नेताओं ने, नरेंद्र मोदी जी ने, अमित शाह जी ने, उस उसको अपनी पार्टी में इन्होंने लिया है। तो भारतीय जनता पार्टी क्या करती है क्या नहीं करती है ये उन पर छोड़ देते हैं।
हम्म
दूसरी चीज, जनता ने चुना है, नेताओं को जनता ने वोट दिया था, विधायकों को जनता ने वोट दिया था, जनता ही उनको सबक सिखाएगी अगर ऐसा कोई कृत्य करते हैं वो।
हम्म
जनता ने उनकी विचारधारा की वजह से उनको वोट दिया था, अगर उनको जनता के साथ छल करेंगे तो जनता उनको छल करेगी।
अच्छा प्रखर जी, हिमाचल जैसी जगह आपके लोग जा रहे हैं,
जी,
हिमाचल जैसी जगह आपके लोग जा रहे हैं।
मैंने कहा ना, जनता ने चुना है उनको, और जनता ने कांग्रेस पार्टी के लिए चुना था उनको।
हम्म हम्म
और अगर वो जनता के साथ धोखा करते हैं तो जनता उनको सबक सिखाएगी। कांग्रेस पार्टी एक विचारधारा है और ये भारतीय जनता पार्टी पार्टी
लेकिन आप ये नहीं कहेंगे उनकी क्या मजबूरियां थी, क्यों वो कांग्रेस से नाराज थे, क्यों वो जो उनके आरोप हैं उन पर भी तो बात करोगे ना प्रखर जी।
मजबूरियां क्या? अरे अभी संजय जी, अभी आपने चंडीगढ़ का इलेक्शन देखा था, तो भारतीय जनता पार्टी कुछ भी कर सकती है चुनाव जीतने के लिए, किसी पर भी कोई प्रेशर डाल सकती है, किसी पर भी किसी प्रकार का दबाव डाल सकती है, किसी को कोई भी, कोई ऐसा तो है नहीं किसी ने कहा हो कि हम भारतीय जनता पार्टी की विचारधारा की वजह से जा रहे हैं।
हाँ। हम्म। वो कांग्रेस के लोग बैठे हैं टूटने के लिए कि प्रेशर डला, टूटे और चले गए, आप ये कह रहे हैं।
जिस जिसको पार्टी में जो जो गए, जो जो गया कांग्रेस पार्टी से भी जो जो गया है वो वो किसी ना किसी पद के लिए गया, किसी को राज्यसभा का पद मिला, किसी को कोई मिला, सब अपने पर्सनल फायदे के लिए गए।
हाँ। हम्म।
तो जनता उनको सबक सिखाएगी, जनता का जो फैसला होता है उससे ऊपर कोई नहीं होता। जनता ने कांग्रेस पार्टी को वोट दिया था और अगर वो कांग्रेस पार्टी का कोई भी व्यक्ति कहीं और जाता है तो जनता उसका फैसला करेगी और उसको सबक सिखाएगी।
नहीं तो गठबंधन की स्थिति तो कमजोर होगी ऐसे, आप तो कह देंगे जनता तो फैसला कर ही रही है।
गठबंधन बिल्कुल कमजोर नहीं है। अच्छा ये चीज आइए, अगर चार कोई, मैं मैं तो अभी फाइनल रिजल्ट का वेट करते हैं, मगर कुछ कुछ लोग अगर चले जाते हैं तो क्या महंगाई कम हो जाएगी, बेरोजगारी कम हो जाएगी, पेपर लीक मामले कम हो जाएंगे?
हाँ। हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
इस देश की स्थिति यह है कि 80 करोड़ से ज्यादा लोग दो वक्त तक खाना नहीं ले पा रहे हैं, चौवालीस परसेंट युवा इस देश का 25 साल से कम है, वो बेरोजगार है, तो वो वोट करेगा ना।
नहीं। हाँ। पर प्रखर जी ये ये बात केवल ये ये क्योंकि हाँ प्रखर जी मैं यही कह रहा हूं कि वो जो विधायक हैं जो जा रहे हैं, जो बड़े बड़े चेहरे हैं, शायद उन्हें भी इस चीज का अंदाजा होगा कि देश में क्या चल रहा है। ऐसा नहीं है कि केवल ये अंदाजा आपको ही रहे, वो भी सब अपने आप में बड़े चेहरे हैं, उनको भी जानकारी होगी।
अब अपने पर
और अगर आप समझा नहीं पा रहे हैं तो आपको झांकना चाहिए अपने गिरेबान में कि आखिर कमी कहां रह गई।
ब, ब, किसी का भी उठा लीजिए आप पूरा हिस्ट्री, तो सबको पार्टी ने बड़ा बनाया है,
हाँ। हाँ।
पार्टी की वजह से बड़े हुए। वो बड़े चेहरे आज दिख रहे हैं क्योंकि पार्टी ने उन पर विश्वास दिया था, उन पर विश्वास रखा था, उनको टिकट दिया था।
हाँ।
और अगर वो छोड़ के जाते हैं तो जनता उसका समाधान करेगी, जनता।
चलिए अमित।